नमस्कार, पत्रिका डॉट कॉम के लिए मैं हूं मनोज शर्मा। आज हम बात करेंगे कि कैसे इतने कम वक्त में ही पूरी दुनिया में कोरोनावायरस का आतंक फैल गया, क्यों इसकी अनदेखी करना भारी पड़ सकता है। दरअसल कोरोनावायरस को जो चीज सबसे ज्यादा घातक बनाती है वो है इसका किसी भी नई जगह पर बेहद तेजी से फैलकर बड़े पैमाने पर स्थानीय लोगों को बीमार बना देना। आइए आज आपको बताते हैं कि संक्रमण इतना तेजी से कैसे फैलता है। हम आपको ये भी बताएंगे कि एक्सपर्ट्स के अनुसार इसके फैलने की गति को हम कैसे कम या खत्म कर सकते हैं। वाशिंगटन पोस्ट के इस ग्राफ के जरिए समझने की कोशिश करते हैं कि कोरोनावायरस का संक्रमण कितनी तेजी से फैलता है। इस ग्राफ में बताया गया है कि बाईस जनवरी से पहले अमेरिका में कोरोनावायरस के संक्रमण का कोई ज्ञात मामला रिकॉर्ड नहीं किया गया था। मार्च तेरह यानी कि केवल इक्कीस दिन में वहां दो हज़ार एक सौ नवासी लोग इस खतरनाक वायरस की जकड़ में आ गए। अब इसी ग्राफ से समझिए कितनी तेजी से कोरोनावायरस से अमेरिकी जनता संक्रमित हुई। पहले सात दिन में केवल पांच लोगों को कोरोनावायरस ने बीमार बनाया था। इसके बाद अगले सात दिनों में ग्यारह लोगों को कोरोनावायरस का संक्रमण हो चुका था। अब देखते हैं तीसरे सप्ताह में कोरोनावायरस के बढ़ने की गति क्या रही। फरवरी उन्नीस तक पंद्रह लोग संक्रमित हो चुके थे। पहले तीन सप्ताह में पंद्रह लोगों के संक्रमित होने की वजह से ये कोई घातक महामारी नजर नहीं आती, लेकिन उसके बाद इसके फैलने की गति देखकर आप थर्रा उठेंगे। चौथे सप्ताह के अंत तक यानी कि छब्बीस फरवरी तक उनसठ लोगों के शरीर में कोरोनावायरस के इन्फेक्शन के लक्षण देखे गए थे। पांचवें सप्ताह के अंत में यानी कि चार मार्च तक एक सौ तिरपन लोगों को कोरोनावायरस हो चुका था। छठे सप्ताह के अंत में यानी कि ग्यारह मार्च को बारह सौ इक्यासी लोग कोरोना से संक्रमित थे। इसके केवल दो दिन बाद यानी कि तेरह मार्च को कोरोना से बीमार लोगों की संख्या बढ़कर दो हज़ार एक सौ नवासी हो गई। तो आपने देखा कि पहले तीन सप्ताहों में कोरोनावायरस एक साधारण फ्लू की तरह फैल रहा था, लेकिन उसके बाद उसका फैलाव किसी महामारी की तरह हुआ। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर संक्रमण इसी गति से फैलता रहा तो मई के महीने तक अमेरिका में दस करोड़ लोग कोरोनावायरस से संक्रमित हो चुके होंगे। स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है कि अगर लोग भीड़-भाड़ वाली जगहों से दूर रहें तो कोरोनावायरस के फैलने की गति को कम किया जा सकता है।